आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बॉटल के से रूम को ठंडा करने का ऐसा उनिक आइडिया शेयर करूंगी जो आज से पहले यूटीव पर आपको किसी ने नहीं बताया होगा इस में ना तो हमेर कलोर की जरूरत पढ़ेगी ना एसी की जरूरत पढ़ेगी इसके बगएर ही कमरा एसी जैसा ठंडा हो जाएगा इसके साथ इस वीडियो में बहुत सारे में निल लाइफ हैक्स टिपस और जिक से शेयर किये हैं वीडियों इन था, यह अमेशिंग, इंडरेस्टिंग, यूसफूल है, अगर आप फूर वीडियो वाच करते हैं तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, हाँ, अगर मेरे मेरे चैनल पर अपने उर्क मेरे आपने उर्क मेरे चैनल को सीपस्क्राइब करते हैं, विल्कम बैक पूमाई चैनल बिस्मिल्लाहिर्मानी रहीम शुरू लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा महरुपान नहाई द्रह्म करने वाला है अस्सेलामुलेक्म कैसे आप सब लोग मीग करते हैं लतला के फजलो करम से टिक टाक होंगे जबर दस्तुमगे लाह में भी ठीक हूँ तो बिने टाइम वेस्ट किये वीडियो स्टार्ट करते हैं इस तरह के कप हर गर में होते हैं डिस्पोजर्बल अप कप ले ले लेजिए आइस्क्रीम कप ले लेजिए ये गलास ले लेजिए तो अब आपने इन तीनों में मीठा सोटा एक एक चुटकी में डाल दिये है और दो दो जमस आपने इसमें एड़ करना है अब करते हैं चलते हैं नेज्क्स टुप की तरो नहीं जैसे मरती आप इसको चलाएं और यह बिल्कुल टिक जाएगा गिरेगा नहीं उमीद करती हूं यह मेरा चोटा सा आइडिया था चोटी से मेरी यह टेप थी आपको पचांद ही होगी चलते हैं नेक्स टेप की तरफ नेक्स टेप मेरे इस तरह की जूसर मशीन के लेट किया था उसको मैंने कटकर लिया और फ़्यए पारे अश्चे से प्रश कर लिया अब इसी के साथ हम इसको क्लेंट करेंगे तो मैंने स्पवांज ले लिया इसको फोड़ा सा मैंने लगा कर दोंगे कितने इच्छे तरीकस गो Southwest को यह निकाल देता है इसमें क्लीनिंग जल्दी नीट क्लीन कर देता है चीज़ों को इसी तरीक से मैं वायर को भी कर लिए और जहां मेरा हाथ नहीं पहुंच था स्पांज नहीं जाता वहां पर मैं टूथ ब्रुश लोंगी उसके साथ इसको नीट क्लीन कर लूँगी और इसको वायर कुमेंटेंट करने के इतना मज़िक आइडिया मैं आपको दूंगे कि आपको कादिल खुश हो जाएगा आप मैंने इसको यहां से देखें अंदर इसके पाड चोटे चोटे से वहां पर वस्फंज नहींगे तो मैंने इसको टूड़ा बहुत रह गया तो इसको भी मैं इसको ब्रूट कर लूँगी इसके सबाद मैंने एक सुखा कपड़ा लिया है गेला कपड़ा बिलकुल नहीं आपने यूज़ करना इसको मैंने सुखे कपड़े से साफ किया बहुत अच्छे से नीट क्लीन हो चुका था यह जो हमारी मशीन है बिलकुल नीट क्लीन हो गई है बिलकुल लियू की तरह होगी आपके सामने मैंने इसको साफ किया है वीडियो को कोई पार्ट मैंने स्किप नहीं किया, बारी को बी मैं इसी तरीके से साफ कर लूँगी, फुशे कपड़े से यह भी नीट क्लीन होगी, आप आगया है, बारी इसको मेंटेंड करनेंगी, आपने इस तरीके जिसको रूल करते जाना है, यहां देखें, जैसे आप मेरे हाथ तरफ देख रहे हैं, और यह तोट गया था तब इसको मैंने क्या किया इसको मैंने फ्रीजर में रख लिया था यह बिलकुल ठंडा होके हाड वो चुका है अब मैं इसको गुलू गंड से लगा लूगी तो यह मारा यह जो बिलकुल जबर्दस रहेगा, बिलकुल खराब नहीं होगा, अगर रबर इसकी ना लगाएं तो यह लूस हो जाता है, तो यह किसी काम का नहीं रहता है, तो मैंने इसको घलूगंड से चिपका लिया था, बहुत अच्छे से चिपक गिया था, आगर आपके पास भी इस तरह का कोई मसल सकता है तो चलते है है नेक्स टिप की तरफ नेक्स टिप में बड़ी ही सब्रदात सा यह जो इस तरह के आधे भी ma Daते हैं पर गया जो एक रख आइस्ट घर में करना आटर जो अंदर आप despite always कि कि फ्रेंट कमा कर दो आंपने कि इस तरीके से यह मैं बड़े बड़े सिजर की मदढ़ नर्म सा होता है सीजर की मदढ़ से ही कट जाता है से अकिक टैन वहीं वी काट लिए हैं के अंदर वाली साइड पे या के बशन के दूर में आप इसको से लगाले तो मैंने कर दीए चाठहें बशन कर दीचाना के dhool मठी नहीं तो इसको प्रस्ते बीस होगा करेंगे और इसी को इसमें से इसमें को बेट भी स्टव कहें हो संधय आपको पसंद आए तो मेरी वीडियो को आपने लाजमी लाइक करना है अगर चैनल पे नीए तरफ नेक्स टिप मेरी यह बायर होती है बहुत में करते हैं तो यह लूप सा बनाकर नहीं इसके उपर बल देते हुए इस तरीके से स्विच को इसके अंदर से गुषार के और नी है और यह जो मेरे हाथ में एक मौथ है ना वह लेड़ है तो यह किस की जीज़ का यह जूस वाला जो टिपा होता है न उसका उसके उसके वाले डिपसे में पहले बनाकर अपनी वीडियो में शेयर कर चुकी है तो चैनल को विजट करके देख साकती है अब मैंने उसी का कि लुटा है इसी तरहा हम च चूटी चूटी चीजों के अर्गश буकना करो तो और और बाधार करके हम बहुत सारी अपने पैसे बचा सकते हैं जो कह Blake है नोगा की हम बहुत सर अपनी पैसे बचा सकते हैं ताइम बचा सकते हैं पन जब इसको निकालेंगे ज़्यादा निकालाता है तो इस तरीके से जब हम निकालेंगे तो पूरी क्वांटिटी में निकलेगे जितना आपको चाहिए होगा यह दिख में निकाल के दिखाती हूं कि जितने भी आपको चाहिए में आपको यह मिलेगा मैं उम्हेद करते हूं यह मेरी टिप आपको पसंद है कि नेक्स टिप मेरी चोटी से कि जब गलू है कि जो चोटी हो जाती है तो आगे को निकल दी तो आप पीछे इसके लेड पैंसल जो होती है वो लिगा दीजिए तो चलते हैं नेक्स टिप मेरी चूरी को तेज करने के लेटिट है कि मैंने सेंट पेपर ले लिए हैं और उसको छोटो छोटो पीस कटे करें मैंने डबल टेप इसके नीचे पीछे चपका ली है और इसको मैं क्लाथ के इस तरीके से दुना साड़ा पर चिपका लूंगी यह हैं बहुत अच्स तरीके से हमारी जो छुरी की धार धर्गते इसकाने के लिए मेंने बनाए है मिटो में तेस हो जाती है और हमारे हाथ भी मेह भूज रहते हैं इस से आरे सारे पैसे बच जाते हैं तो चलते हैं नेक्स टीप की तरफ मेरी बहुत जबर जयन्मीक आडिया ह फुल्ड टिफ़ोच कीजिए गा इससे हमारी ह्जारों नहीं लाको रॉपे बचने वाले बहुत महेंगाई हैं जब हम AC कूलर चलाते हैं बहुत बिलाता है और बास हमारे घर मारे अइसे नके घरमें AC कूलर नहीं है वो भी AC कूलर के को अपनाकर मज़े ले सकते हैं तो आपने करना के कि दो बॉटल मैंने ले ली है और आपने नाइफ को गरम कर लेना है या आपके पास अगर कावियह है है तो काविया ले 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 मैने नाइफ का इसलिए गांकि यह नहीं होता तो मेरे पास नादी इस मैं ने मोटे-मोटे सुराख अपने दर्म्यान के यहाँ करने जैसे ही मैं दर्म्यान इसके मैं कटक करूंगी करेंगे वैसिन आपने करीन नाइफ THD दो यंच का पीस्ट मैंने छोडना है इस सारी के मैंने कटिंग देखें गर्वने सी देखें इस तरहेके से दूसरे को मैंने इसी 111 तरीके से गर्व से . इस पर करनी है और यह प्रसिस आपने वहां करना है जहां से आपने हमने दो इंच का जो पीज पार्ट छोड़ा था ना उस साइड से अब यह प्रडिस्टल फायन तो हर घर में ही होता है तो आपने करना किया कि इसको इनके पीछे रस्यों से इस तरीके से बांद देना जैसे यह बांद रह आप आपने करना किया कि बरफ के मोटे मोटे पीस कर लेने हैं इस डिप को देखे इस आइडियो को देखे आपका दिल खुश हो जाएगा और सारे पीस जो है ना बरफ के आपने इसको इस तरीके से इसके अंदर डाल देने हैं आपने दोनों पोतलों को इसी तरीके से जो है पंखा है ना वह ओनों होल में से यह ठंडक आगे को खेंचेगा यह जो बरफ की वज़ासे वह बरफ छोड़ेगी ठंडक वह आगे को खेंचागा इससे हमारा रोम ठंडा हो जाएगा आप इसको लाजमें ट्राइ कीजिए यह बहुत दोबर दस्टिप है इतनी ठंडक हो चुकि थी ठंड़ी हवा आ रही थी जैसे वह यह सी को पीछे चोड़ रही थी और एर गुलोर को भी पीछे चोड़ रही थी जिकिन कीजिए उमीद करते हूं जो मेरी आज की वीडियो आपको नहायत पसंद आई होगे अगर पसंद है तो मेरे चैनल को अपने लाजमें करने मेरी वीडियो को लाइक करने चोड़ा से कमेंट आपने लासमें देना है तो कि मैं इसी तरह की यूजफिल वीडियो आपको लेकर आते हैं मिलेंगे नेक्स वीडियो में अला आफेज